साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके ही अपने चैनल पर। एक नई साखी के साथ फिर से हाजिर हूँ मैं। साध संगत जी, आज की साखी का शीर्षक है एक अनोखा रिश्ता। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक लड़की थी जिसका नाम था रीता। वो बहुत दयालु थी, हर किसी की मदद किया करती थी। ऐसा नहीं था कि रीता के पास बहुत पैसे थे, बल्कि वो एक गरीब परिवार से थी, लेकिन लोगों की मदद करना रीता को बहुत अच्छा लगता था। एक दिन की बात है कि ऑफिस जाते समय रीता की चप्पल टूट जाती है और फिर वो आसपास मोची को ढूंढने लगती है। तभी अचानक रीता देखती है कि एक लड़का एक पार्क के बाहर बैठा हुआ लोगों के जूते पॉलिश कर रहा था। रीता उस लड़के के पास जाती है और देखती है कि जिसके पैर में खुद कोई जूते नहीं हैं, वो लोगों के जूतों की मरम्मत करके दे रहा है। रीता उस लड़के के पास रुकी और उसने उस लड़के को कहा कि भैया, मेरी चप्पल की भी मरम्मत कर दीजिए। और फिर रीता साइड में जाकर बैठ गई। उस लड़के के पास बहुत काम था, इसीलिए रीता को काफी देर रुकना पड़ा। रीता ने सोचा कि खाली बैठकर वो क्या करे। उसने उस लड़के से बातें करनी शुरू कर दी। रीता ने उस लड़के से उसका नाम पूछा कि भाई, आपका नाम क्या है और आप कहाँ रहते हैं? लड़के ने कहा कि दीदी जी, मेरा नाम धीरज है और मैं यहीं पास की कॉलोनी में रहता हूँ। फिर रीता ने उस लड़के से पूछा कि तुम ये काम क्यों करते हो? क्या तुम्हारे घर में कोई बड़ा नहीं है ये काम करने वाला, ताकि तुम स्कूल में जाकर पढ़ाई कर सको और अपने और अपने परिवार का जीवन सुधार सको। साध संगत जी, धीरज ने रीता से कहा कि दीदी, मैं ही अपने घर में सबसे बड़ा हूँ और मेरे माता पिता नहीं हैं। मेरे दो छोटे भाई बहन हैं जिनकी जिम्मेदारी मेरे ऊपर ही है, ताकि वो स्कूल जा सकें, उन्हें पेट भर का खाना मिल सके, ताकि वो मेरे मरने के बाद यहाँ काम ना करें। जो गलती मेरे माता और पिताजी ने मुझे ना पढ़ा कर की थी, वो गलती मैं अपने भाई बहन के साथ नहीं करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरे भाई बहन का जीवन खुशहाल हो। साध संगत जी, ये सब सुनकर रीता की आंखों में आंसू आ गए और वो वहां से चली गई बिना कुछ कहे। शायद रीता के दिमाग में उस समय काफी सवाल थे जो वो उस लड़के से करना चाहती थी, परंतु वो समय शायद ठीक नहीं था। रीता अपने दफ्तर के लिए चली गई और अपने कमरे में जाकर बैठी थी तो अचानक उसको पता चला कि आज उसका वेतन दस प्रतिशत बढ़ा दिया गया है, उसके काम और उसकी मेहनत को देखते हुए।
रीता बहुत खुश थी ये सोचकर कि अब उसके पास पहले से ज़्यादा पैसे आ जाएंगे। पर फिर अचानक उसके सामने उस छोटे लड़के धीरज का मासूम चेहरा आ गया। रीता अभी भी धीरज के बारे में सोचकर परेशान होने लगी। वो चाहती थी कि वो धीरज की कुछ मदद करे ताकि उसको अकेले इतना बड़ा जीवन इस तरह से ना काटना पड़े। रीता ने काफी सोचा और एक फैसला लिया कि वो सैलरी का बढ़ा हुआ दस प्रतिशत वो धीरज को दे देगी ताकि धीरज को कुछ मदद मिल सके और वो भी अपने सपनों को पूरा कर सके। साध संगत जी, रीता हर महीने किसी न किसी तरह धीरज को पैसे भेजती रही, जिससे धीरज की काफी मुश्किलें कम होने लगी। वो अब अपने भाई बहन को अच्छे स्कूल में पढ़ाने लगा और थोड़ी थोड़ी पढ़ाई खुद भी करने लगा ताकि उसे कोई अच्छा सा काम मिल सके। अब कुछ ही सालों के बाद एक दिन धीरज सोचता है कि हर महीने उसको ये पैसे कौन भिजवाता है, आखिर कौन है जो उसकी मदद करते आ रहा है, जो इतने सालों से मेरी मदद कर रहा है, आखिर वो है कौन। अब धीरज को ये जानने की बड़ी इच्छा होती है। साध संगत जी, एक दिन की बात है, एक दिन एक इंसान जिसको रीता ने ही भेजा था वो धीरज के पास में गया और उसे पैसे देकर वहां से जा ही रहा था कि तभी धीरज ने उस इंसान का पीछा किया और ये जानने की कोशिश की कि आखिर कौन है वो जो बिना उसके सामने आए इतने सालों से उसकी मदद करते आ रहा है। उस इंसान का पीछा करते करते वो रीता के ऑफिस तक आ गया और देखता है कि एक लड़की एक कुर्सी पर बैठी है और अपना काम कर रही है। वो इंसान रीता को कहता है कि मैडम, आपका काम हो गया, जैसा आपने कहा था मैंने वैसा ही किया है और धीरज को इस बार भी आपके बारे में कुछ भी नहीं पता चला है। वो बहुत खुश है, अब वो पढ़ाई भी करने लगा है। साध संगत जी, ये सब सुनकर रीता बहुत खुश होती है कि धीरज अब खुश है और वो अपना सपना भी पूरा कर रहा है। अब दूसरी तरफ धीरज को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर वो लड़की उसकी मदद क्यों कर रही है, आखिर कौन है वो जो इतना कुछ उसके लिए किए जा रही है। धीरज रीता के कमरे में जाता है और पूछता है कि आखिर आप कौन हैं जो इतने सालों से मेरी मदद कर रही हैं ताकि मुझे कोई तकलीफ ना हो, आप है कौन? रीता धीरज को देखते ही पहचान जाती है और उसको देखकर खुश होकर खड़ी हो जाती है और कहती है कि ज़रूरी नहीं है कि इंसान किसी की मदद तभी करे जब वो उसको जानता हो। कुछ रिश्ते ऐसे अनोखे होते हैं जो जरा सी डोर से ही जुड़ जाते हैं।
साध संगत जी, कुछ रिश्ते इंसानियत के होते हैं और आप भी किसी ऐसे व्यक्ति की मदद करके देखिए, किसी दूसरे के चेहरे पर मुस्कान लाकर देखिए, यकीन मानिए आपके दिल को बहुत सुकून मिलेगा। साध संगत जी, एक बार की बात है कि निशा अपनी गाड़ी से कहीं जा रही थी और निशा की कार अचानक से ट्रैफिक में फंस जाती है और आखिरकार निशा ने अपने ड्राइवर से पूछ ही लिया कि क्या हुआ है भैया, जरा देखो तो जाकर। और ट्रैफिक का शोर बढ़ता ही चला जा रहा था और दूसरी तरफ निशा की बेटी अंजू भी कार में बैठी लगातार चिल्लाए जा रही थी कि मम्मी हम कितनी देर में घर पहुंचेंगे, मुझे खेलने जाना है। निशा ने अपनी बेटी से कहा कि कुछ देर इंतजार करो, बस थोड़ी ही देर हमें और लगेगी। साध संगत जी, अचानक ही निशा की नज़र बाहर दो छोटी छोटी लड़कियों पर पड़ी जो रंग बिरंगे गुब्बारे बेच रही थी। उन दोनों बच्चियों के चेहरे पर उदासी का भाव साफ दिखाई दे रहा था। शायद आज उनसे गुब्बारे किसी ने नहीं खरीदे थे। अब निशा ने सोचा कि शायद गुब्बारा दिलवाने से उसकी बेटी अंजू का ध्यान भी कुछ देर के लिए बदल जाए और वो लड़कियां भी कुछ कमाकर थोड़ी खुशी पा लेंगी। यही सोचकर निशा ने उन दोनों लड़कियों को बुलाया और कहा कि एक गुब्बारा तो देना। निशा की बेटी अंजू भी गुब्बारे को देखते ही उत्साहित हो गई। गुब्बारा लेते ही अचानक निशा के कान में कुछ दबी सी आवाज में कुछ शब्द आ पड़े कि चलो अब हम कुछ खा तो लेंगे, बहुत भूख लगी है दीदी। इतने मार्मिक और इतने भारी शब्दों के भार तले जैसे निशा का पूरा मन और मस्तिष्क दब गया हो। निशा ने सोचा कि मैं इन लड़कियों की मदद कैसे करूं। अचानक ही निशा ने बड़ी ही चालाकी से वो गुब्बारा अपनी बेटी अंजू के हाथ में देते ही जानबूझकर चुटकी से गुब्बारा फोड़ डाला और उन बच्चियों से कहने लगी कि अरे ये गुब्बारा तो फूट गया, मैं और ले लेती हूँ। गुब्बारे के फूटने की आवाज़ से उन छोटी छोटी बच्चियों को जो गुब्बारे बेच रही थी उन्हें अरबों की खुशी मिल गई। भागते हुए वो लड़कियां दोबारा आई और एक और गुब्बारा थमा दिया। इस बार भी उन बच्चियों के चेहरे पर थोड़ी मुस्कान और थी और निशा ने उन दोनों की मुस्कान का जायजा लिया और अपनी पुरानी चालाकी फिर से दोहरा डाली और दूसरा गुब्बारा भी फोड़ दिया। अब गुब्बारे के फूटते ही वो दोनों लड़कियां बहुत खुश हुई। निशा ने उन बच्चियों से कहा कि एक काम करो, ये कमजोर से गुब्बारे कितनी देर चलेंगे, तुम सारे गुब्बारे ही मुझे दे दो। अपने सारे गुब्बारे बिकते देखकर वो लड़कियां खुशी से झूम उठी। साध संगत जी, निशा का ड्राइवर शीशे में से ये सभी देखकर समझ रहा था कि कैसे गुब्बारे फोड़े गए और कैसे खरीदे गए। साध संगत जी, निशा की बेटी अंजू इतने सारे गुब्बारे लेकर मीठी मुस्कान दे रही थी और एक संतोष भरी मुस्कान निशा के चेहरे पर भी थी, क्योंकि उसे पता था कि उसने उन बच्चियों की ऐसी अनोखी मदद की है जिससे उन दोनों बच्चियों की भूख मिट जाएगी। और उधर ड्राइवर भी सब कुछ देखकर मुस्कुरा रहा था। साध संगत जी, ये थी इंसानियत की वो मीठी मुस्कान जो कई चेहरों पर जादू की तरह आ गई थी। आप भी ऐसे ही किसी की अनोखी मदद करके उसके चेहरे पर खुशी लाइए और आपके दिल को भी बहुत तसल्ली और सुकून मिलेगा। साध संगत जी, उम्मीद करती हूँ कि साखी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो अपने विचार कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा। फिर मुलाकात होगी आपसे नई साखी और नए विचारों के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, सेवा सिमरन सत्संग कीजिए, सतगुरु माता जी के चरणों से जुड़े रहिए। प्यार से बोलिए Dhan nirankar ji.